arvindkejriwal के बाद अब दिल्ली का नया सीएम कौन? इस सस्पेंस से पर्दा हट गया। आतिशी ही दिल्ली की नई सीएम होंगी। arvindkejriwal ने अपना उत्तराधिकारी चुन लिया है। aamaadmiparty विधायक दलों की मंगलवार को बैठक में arvindkejriwal ने ही आतिशी के नाम का प्रस्ताव रखा। इस प्रस्ताव पर सबने सर्वसम्मति से हामी भर दी। इस तरह आतिशी अब सीएम की रेस जीत चुकी हैं। सीएम पद की रेस में सौरभ भारद्वाज, गोपाल राय, कैलाश गहलोत और राखी बिरला समेत कई नाम थे, जो अब पिछड़ गए। अब सवाल उठता है कि आखिर arvindkejriwal ने आतिशी को ही दिल्ली का नया सीएम क्यों बनाया है? तो इसके कई कारण हैं। आतिशी को arvindkejriwal का भरोसेमंद और काफी करीबी माना जाता है। आतिशी aamaadmiparty की कोई नई नेता नहीं है, बल्कि वह अन्ना आंदोलन के समय से ही arvindkejriwal और संगठन के साथ जुड़ी हैं। महज पाँच साल के भीतर उन्होंने अपनी काबिलियत से विधायक से मंत्री तक का सफर तय किया है। आतिशी 2020 में पहली बार कालकाजी से विधायक बनी थीं। उन्हें साल 2023 में arvindkejriwal सरकार में मंत्री पद मिला और अब साल 2024 में वह दिल्ली की मुख्यमंत्री बन गई हैं। इस तरह से देखा जाए तो उनका सियासी सफर काफी चमत्कारी रहा है। दिल्ली शराब घोटाला केस में जब arvindkejriwal और मनीष सिसोदिया जेल में थे, तब आतिशी ने ही मोर्चा संभाले रखा। इस दौरान आतिशी सरकार के कामकाज से लेकर संगठन तक की जिम्मेवारी बखूबी निभाती रहीं। जब जब aamaadmiparty पर मुसीबत आई, उन्होंने सामने आकर विरोधियों का मुकाबला किया। बीते कुछ समय से kejriwal और सिसोदिया की गैरमौजूदगी में वह aamaadmiparty का प्रमुख चेहरा बन चुकी थीं। अक्सर किसी भी मसले पर वो मीडिया के सामने आती और aamaadmiparty का स्टैंड रखती। उन दोनों बड़े नेताओं की गैरमौजूदगी में आतिशी ने संगठन और नेताओं के मनोबल को गिरने नहीं दिया। aamaadmiparty सरकार के मंत्रियों में इकलौती महिला मंत्री, पार्टी में महिलाओं की प्रमुख आवाज। मनीष सिसोदिया के जेल जाने के बाद शिक्षा मंत्रालय की बागडोर को संभाला और उसे अच्छे से निभाया। संगठन और नेताओं में आतिशी की अच्छी खासी पकड़ है। आतिशी का आक्रामक अंदाज रहा है। संगठन और प्रशासन का अच्छा अनुभव। आतिशी लोकसभा चुनाव में भी किस्मत आजमा चुकी हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में आतिशी को aamaadmiparty के उम्मीदवार के तौर पर पूर्वी दिल्ली का प्रभारी नियुक्त किया गया था। वह भारतीय जनता पार्टी भाजपा के गौतम गंभीर से चार दशमलव सात सात लाख वोटों के अंतर से हार गई थीं। 2020 के दिल्ली विधानसभा चुनाव के दौरान आतिशी ने दक्षिणी दिल्ली के कालकाजी विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ा। उन्होंने भाजपा उम्मीदवार धर्मवीर सिंह को 11,422 वोटों से हराया। बाद में उपमुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन के इस्तीफे के बाद उन्हें सौरभ भारद्वाज के साथ कैबिनेट मंत्री के रूप में दिल्ली सरकार में शामिल किया गया।